HELLO FRIENDS, आज हम लोग बच्चों के रूम के लिए DOORMAT बनाएंगे। वो भी बच्चों को बड़ा पसंद आने वाला है क्योंकि टेडी शेप का DOORMAT बनाएंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे दो रंग लिए हैं, दो रंग लेने हैं, आप कोई भी रंग ले लें। मैंने पिंक और ब्लैक लिया है। तो चलिए अब हम लोग बनाना सीखते हैं। पहले हमें मैजिक रिंग बनानी है। इस मैजिक रिंग में तीन चेन बनाएंगे। तीन चेन बना लिए। ये तीन चेन हमारा एक डबल क्रोशिया हो गया। अब इस रिंग के अंदर हमें ग्यारह डबल क्रोशिया और बनानी है। दो, तीन, ऐसे ऐसे टोटल बारह हो जाना चाहिए। ये देखिए बारह बना लिया डबल क्रोशिया। अब इस धागे को ऐसे खींच देंगे, ये बिल्कुल बंद हो जाएगा। अभी जो तीन चेन हमने बनाई थी, सबसे पहली वाली चेन में इसको अटैच कर देंगे स्लिप स्टिच से। फिर हम तीन चेन बनाएंगे, एक, दो और तीन चेन। तीन चेन बनाने के बाद अब हमें क्या करना, इसी में एक डबल क्रोशिया और बनाना है। यानी अब हमें हर चेन में दो दो डबल क्रोशिया बनाना है। ठीक, दो दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। इस लाइन में हमारे पास चौबीस डबल क्रोशिया हो जाएगी। ये देखिए पूरी लाइन बन गई। अब इसको भी हम यहाँ पे अटैच कर देंगे, जो तीन चेन हम बनाते हैं। ये हमें हर लाइन के कंप्लीट होने के बाद करना है। अब फिर तीन चेन। अब हमें क्या करना है, अगले में एक डबल क्रोशिया, फिर इसके आगे वाली चेन में दो डबल क्रोशिया, यानी एक बार हम एक डबल क्रोशिया बुनेंगे और एक बार दो डबल क्रोशिया बुनेंगे। ऐसे पूरी लाइन करनी है। ये देखिए, चलिए लाइन कंप्लीट करते हैं। ये देखिए तीसरी लाइन भी हमने बना के जोड़ लिया और तीन चेन बना लिया। अब हम क्या करेंगे, अगले में भी एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। इसके बाद अब हमारे पास फिर अगले में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब आ गया हमारा ये जहाँ पे हमने एक चेन में दो डबल क्रोशिया बनाया है, इसके अंदर अब हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे।
और फिर अगले में एक डबल क्रोशिया, फिर इसके आगे एक डबल क्रोशिया, यानी अब हम दो बार एक एक डबल क्रोशिया बनाएँगे और तीसरी बार एक में दो डबल क्रोशिया बनाएँगे। यानी जो हमारा ये दो डबल क्रोशिया वाली लाइन है, इसमें हमेशा हम दो डबल क्रोशिया बनाएँगे और बीच में बढ़ाते जाएँगे। पहले में एक था, फिर दो हुआ, अगली लाइन में तीन होगा, चार होगा, ऐसे करते करते हमें जितना बड़ा इसका मुंह बनाना है उतना बड़ा हम बना लेंगे। ये देखिए हमने इतना बड़ा बना लिया। कितनी लाइन बनी है देखते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ, आठ लाइन हमने बना लिया। आठ लाइन बनाने के बाद अब हम इसमें दूसरा रंग लगाएंगे। दूसरा रंग हमने काला लिया है तो काला रंग लगाते हैं। काला रंग लगाएंगे और अब फिर तीन चेन बनाएंगे, जैसे कि हम बनाते आ रहे हैं स्टार्टिंग में बन गया। अब क्या करेंगे, जैसे अभी तक बना रहे हैं, अगले में एक चेन, फिर उसके आगे भी एक चेन, जब तक हमारा ये एक में दो वाला नहीं आ जाएगा, ये यहाँ आ गया, हाँ दो चेन, फिर ये तीन, इसमें दो बने हुए हैं, देखिए नीचे से दो बनता हुआ आया है, इसमें हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए ये, सॉरी इधर हम चेन चेन बोल रहे थे, सब डबल क्रोशिया बनेगा। अब हम फिर एक में हमने दो बना दिया, अब एक एक डबल क्रोशिया सब चेन में। ऐसे बनाते बनाते ये हमारा एक में दो वाला आएगा, यहाँ पे हम दो बनाएंगे। देखिए इस वाले दो, इसमें हमने दो बनाया, उसके बाद हमारे पास कितने आए, दो चार छः एक सात, सात बार हमने एक एक डबल क्रोशिया बनाया। फिर अब ये दो वाला आ गया है जिसमें हमने एक चेन में दो डबल क्रोशिया बनाई है, अब इसमें हम दो बनाएंगे। ऐसे ऐसे बनाते हुए हमें दो या तीन लाइन, जितनी आपकी मर्जी हो उतनी लाइन ब्लैक से बना लीजिए। चलिए इतना बना के ब्लैक से फिर आपको आगे हम बताते हैं।
ये देखिए, हमने बना लिया जितना बड़ा हमें बनाना है। अब इसके बाद हम लोग इसका कान बनाएंगे। ये एक कान हमने बना लिया है, अभी आपको दूसरा बना के बताऊंगी कि कैसे बनेगा। और एक आंख भी बना ली है हमने, ये ये दोनों हम बनाएंगे, अब सीखेंगे कि कैसे बनेगा। इसके लिए हम वैसे ही मैजिक रिंग बना के उसमें सात डबल क्रोशिया बना लेंगे। सात डबल क्रोशिया बनाने के बाद उसके ऊपर चौदह डबल क्रोशिया बना लेंगे, हर चेन में दो दो डबल क्रोशिया। अब तीसरी लाइन में एक दो, तीसरी लाइन में एक, एक बार में एक डबल क्रोशिया, फिर दो, दो डबल क्रोशिया, जैसे हमने यहाँ बनाया है तीसरी लाइन में, ऐसे इसमें भी बनाएंगे कान के लिए। तो देखिए एक बन गया, अभी अगले वाले में दो डबल क्रोशिया, फिर एक डबल क्रोशिया, ऐसे बना के हम कंप्लीट करेंगे। अगले में दो। ये देखिए बना लिया हमने तीन लाइन। अब हम ब्लैक कलर लगाएंगे और वैसे ही बनाएंगे जैसे बनाते आ रहे हैं कि जहाँ पे हमारी एक चेन में दो डबल क्रोशिया है वहाँ पे दो बनाएंगे, बाकी में एक बनाएंगे। ये आ गई हमारी दो वाली, तो इसमें दो बनाएंगे, एक दो, अगले में एक, फिर उसके आगे भी एक, फिर आ गई ये दो, यानी एक बार हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे एक में और दो बार एक एक बनाएंगे। लिए लाइन कंप्लीट कर ले। देखिए अच्छा, अब एक डबल क्रोशिया, फिर आगे भी एक डबल क्रोशिया, फिर दो, एक ही में। ऐसे ही बनना है। ये देखिए बन गया दूसरा कान भी। अब हम लोग आंख बनाएंगे। अब इसको यहाँ पे सब सिलेंगे बाद में, सब बन जाए फिर सिलाई करेंगे।
ये आंख बनाने के लिए हम वैसे ही मैजिक रिंग बनाएंगे और उसके अंदर ये देखिए ऐसे मैजिक रिंग बनाया, तीन चेन लेंगे और उसके अंदर चौदह डबल क्रोशिया बना लेंगे। दो, तीन, ऐसे से चौदह डबल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए और इस धागे को खींच देंगे तो ये बिल्कुल गोल सा हो जाएगा और यहाँ पे अटैच कर देंगे। देखिए आंख बन गई। अब हम लोग नाक बनाएंगे। नाक बनाने के लिए हम लोग पहले एक चेन बनाएंगे। अब तीन, यानी टोटल चार चेन बनाएंगे। तो तीन चेन के को छोड़ के ये जो पहला वाला चेन है इसमें हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और एक और बनाएंगे, यानी तीन हो जाएगा ये। फिर एक, दो, तीन, तीन चेन बना के इसको ऐसे पलट देंगे। अब इसमें बनाएंगे हम एक, दो, तीन। अब इस बार इस लाइन में पांच होने चाहिए। तीन, चार, एक, दो, पांच हो गए, पांच। अब फिर तीन चेन, एक, दो, तीन चेन और अब सात, सात बनाएंगे। इसके बाद नौ बना लेंगे। ये देखिए नाक बन गई। अब इसको हम धागा तोड़ देंगे। अब हम लोग मुंह बनाएंगे इसका यहाँ पे। तो इसको धागे से, काले धागे से ये देखिए मुंह बना लिया। अब हम यहाँ पे कान दोनों, यहाँ नाक और ये आंख सब सिलाई कर देंगे सुई से।
ये देखिए दोस्तों, हमने ये दोनों कान, आँख और ये नाक सब सिल दिया और ये देखिए कितना प्यारा पावदान बन गया। आप इसको बड़ा भी बना सकती हैं, हमने ये मीडियम साइज़ का बनाया है और आप छोटा भी बना सकती हैं, पेन स्टैंड बना सकती हैं, बच, कुछ भी बच्चों के ज़रूरत के लिए आप बना सकती हैं। तो आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा और हमारे बताने का तरीका, प्लीज़ आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर लिख दिया करिए कि आपको कैसा लगा, तो फिर मैं और अच्छा बनाऊंगी आगे। तो मेरे इस वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए और अगर आप मेरे चैनल पे अभी नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी करें। Thank you for watching my video. Thank you.